हलो फ्रेंड्स गुजरात टेक्नोलोजीकल उनिवर्सिटी नी अंदर डिपलोमा मिकेनिकल एंजिनेरिंग सेमेस्टर फोर नी अंदर अपियास करता विद्यार्थिवाने एक सब्जेक्ट ओफर थाई छे थर्मल एंजिनेरिंग वन तो आ सब्जेक्ट नी अंदर चुना सिल क्वेशचन वन एविची और सिस्युख अने टू इबपिसी ओर टू एबिसी एविद्यार्थि सर्गां एविद्रिंधक चौर रवी ध्यू और यहां क्वेश्चिन प्यपपर नी अंदर मिनिमुं 128 क्वेश्चिन अथ्वा एक्जामपल अशे अन्फे अ मेक्सिमुं सब्सक्राइब वाड़ो तो एलो कोई जुना क्वेशन पेपर रिफर कर से तो एनी अंदर केटलाग टॉपिक नूँ वेटेज बदलाईगी उचे अनने केटलाग टॉपिक सिलेबस मां थी निकड़ी गया छे अनने केटलाग टॉपिक एड थया छे तो आजे आपने एच चेप्टर वाइस जो एस हो कर या कया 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 टॉपिक एड थया चे है कया टॉपिक त्यार करवाना चे अने कयाastes कर्वाना नधी तो चेप्टर वाइस आप्टर एकर टॉपिक मां थी नवा सिलेबस मुझे पुछा में लग से अन tract Muchas you are अथ्वा एक्जाम्पल आप पेला चेप्टर माथी हासे, यह जा पेला चे इनी बार नू काई पुछावानू, नथी मात्र पांच टोपिक छे, हवे आप पांच टोपिक माथी क्वेश्चन के वीड़ते पुछासे, Q1. What is a two-phase system? Give two examples of it. एले के बेत बक्ताने system सूँचे तेना उधारणापो, explain formation of steam and its various phases, वराणनी रचना अने तेनी विवीद्बक्ता बक्ताओ जानाओ, एले के ना प्रकार जानाओ, Give The Importance Of Mollier Chart Draw The Mollier Chart Show Throttling Process And Critical Point On It योले के Mollier Chart को महतपज समझाओ Mollier Chart दोरhou and Throttling प्रक्रिया and Theta Das Patriots Critical Point दरसाओ मीत्रों Throttling Process जय चे जुना syllabus मा थी नवा syllabus मा थी तरी यों question जय चे इनना पहला two line जय आपड़ा पहला has Ilay बस मां छे, थ्रोटाल लिंग जे छे, इन वास ले बस ने अंदर तियार करवानू ना थी. Question number four, define, येले के व्याख क्या आपो, pure substance, degree of superheat, sensible heat, latent heat, and dryness fraction. तो आटाइब में question कुछा हां से, question number five, give equation for enthalpy, येलेक एंधाल में पांटे ना समीकराण लोखो, wet steam, dry saturated steam, superheated steam, अथ्वा एवी ते पना पुछा है, question number four औने five, बेन एक कंबाइन करी ने पुछा हाई सके छे, एक question क्यों वी ते पुछा है, defined dryness fraction of steam, and state its values for dry and saturated steam, आएट ते पना question पुछा है, एले four औने five जो जो छे, इना mixing करी ने कोई पुछा है सके छे, question number six, state types of steam, and represent it on PVTS and HS diagram, वराणना प्रकारो लखो, अने तेने PVTS and HS diagram पर दर्साव, तो question number two and six काई कंसे मडता आवे चे, नात्र question number two ते एर करी दो, तो एनी अन्दर question number six पौन आवी जाई चे, 7th question, least four industrial applications of steam, वराणना चार अध्योगिक उप्योगों लखो, 3 पर पुछा है, 5 पर पुछा है, depends upon paper setter, एने उग जरूरी नथी के चारज पुछा है, next question, अवे examples, तो जो पहला चेप्टर माथी आटला question पुछा है, आ साथ question नी बाहर नो एक पॉन question पुछावानो नथी, I hope it is clear, एले के 3-4 question आ साथ माथी पुछा से, एले 50 टका जेचे, एले आपने वर्क आप यू केवाए, अवे आ चेप्टर माथी example काई आप रखाना पुछाईचे, तो example based on molial chart, latent heat, sensible heat, super heat, enthalpy, entropy, degree of super heat, अने steam table नो उप्योग करी, अने आ टाइप ना example जेचे, आप पेला आप चेप्टर माथी, पुछाई सकेचे, जैनो डेटाई याँ पेलो छे, तो वीडियो स्टोप करी, अन्ना example तमे लखी शको छो, अन्ने एनू solution जेचे, ए तमार त्यार करवानू छे, शक्क्य हसे तो exam शरू थाई, एनी पहला आ पच्छी ना 34 question जेचे, जुना syllabus मुझब छे, 2 question जे, सोरी, थ्रोटलिंगे टलेशू, पीवने टीएस डियाग्राम पर थ्रोटलिंग प्रक्रिया दर्साओ, अध्वावी तो पुछाई, के थ्रोटलिंग के लोरी मिटर, कंबाइन सेपरेटिंग एन थ्रोटलिंग के लोर 105 subject जेलोगाने उफर्थायलोचे, आवकते पहली वकत जेलोगी दियार थियोंने आ subject उफर्थायलोचे, एमने आप बनने question त्यार करवानी आवश्चकता न थी, कदा जो पेपर मां आग question पुछा से, तो आपने mail करी, और जिटीव मां जान करी सो के नवा सिलेबस ने अदर आ निकड़ी गेऊ छे, एला आपने नाम माघजया छे, ए मड़ी जासे, तो डॉंट वरी, एक्जाम मा पुछाई तो अपन चिंता करता नहीं नव चेप्टर नबर टू, steam generators, आ चेप्टर नो जुनु नाम के युदू छे steam boilers चे, आ चेप्टर में टोटल छो टोपिक सिलेबस मां चे, चेनी अंदर थी, आ जे ग्रीन कलर करे लो चे, ए बदा टोपिक चे, नवायड थे यह रा छे, आ क्वेस्चन आ चेप्टर मां थ सोई सो टका पुछा से, तो वे जुए के question के वी ते पुछा से, तो question number 1, ब्रो टिपिकल लेआउट ओफ थर्मबर पावर प्लांट, मीत्रो जुना question paper मां आ question क्यारे पुछाये लो नथी, पौन नवा syllabus के अंदर आ topic 8 थे लो चे, एले पुछावानी पूर्य पूरी अफ बोईलर, बोईलर नी पसंदगी ने असर करता चार परिबड़ो चानाओ, लिस्ट मिनिममम बोईलर मांटिंग्स एस पेर IBR, इंडियन बोईलर रेगुलेशन मुझब, जरूरी नियुनतम बोईलर मांटिंग नी सुची बनाओ, एनो लिस्ट ते आर करो के IBR परमाने काया काया मांटिंग्स हुआ चोहिए, अत्वा एच क्वेशन जुदिरी ते पन पुछाए, राइट इन ब्रीफ अबाउट आईब आर ए, इंडियन बोईलर रेगुलेशन एक्ट विसे संक्षिप्त मालाखो, एना विसे टुकमा माहिती आपो, अत्वा इविर ते पन एक नी अंदर आजावी जाईचे, खाली आईब आरे तेयार करीदो, इंडियन बोईलर रेगुलेशन एक्ट तेयार करीदो, के नी अंदर काया काया मांटिंग्स हुआ जुए, एला त्रना त्रना क्वेश्टन जेचे, एनो आंसर चे ए आपने लाखी सकेशू, एस इसरन बोईलर, बेबजोख-Wilcox बोईलर, पेकेज़ बोईलर, टलb फ्रigram बेटीजा बीढंशन बोईलर, अथा FBC Be Trading और चे बोईलर कोई दिएस लोग नोएक्स ना होई बर्नर होई पॉन इस सिलेबस ने अंदर लखवा माँ थोड़ी भूल थे गई चे त्या लोग नोएक्स बर्नर आवू चुए तो आज चेस सीरियल नंबर 45678 चे ए मात्रों नवा सिलेबस माँ चे जुना सिलेबस ना वि FBC NOX आने West Heat Recovery boiler तो आ बद्धाज boiler चे एने आकुरूती आपने 116 का आवलवी जुए लगता कदा चन्वा आवले तो काई वांदो नी पन फिगर ड्रो करता आवलवी जुए कोई पन क्वेश्चन पिछाए तो ननकली फिगर जेचे ए एमा तमारे ड्रो करवा नी जी चे त कोई पन एक विजे तो कमा सम्झाओ अथवयो कुछे ए त्वायो कुछे एडिफरेंचिये बेट्वीन अच्छा क्वेशन नूम्रे नें तभावत अपो, फायतुब नवरो नुटियूब बिलर, बोलर मांट लंटिंग् देसरीजिस, इंडूटिश्व द्राफ नविचे चार तभावत लखो एक्स्प्लें दा फंक्शन लोकेशन और वर्किंग विद नीट स्केज अग्यार मों क्वेश्चन छे एमा थी एक अथ्वा बे सो ए सो टका पुछा से एले कोई पन एक बूलर माउंटिंग पुछा से अथ्वा एसेसरीज पुछा से इनू स्थान इनू अने इनू कारिया एनू लाइन डाइग्राम आट नू तमने आवलो जुए दाखला तरी के वटर लेवल इंडिकेटर ब्लो ओफ कोक फीट चेक वाल प्रेशर गेज बर्डेंटिव प्रेशर गेज उपन लखेल वोई शके स्टीम स्टोप वाल फीड पंप एकोनोमाइजर एर प्री हिटर, सूपर हिटर अने स्प्रिंग लोड़ेट सेफ्टी वाल इनी अंदर थी आजे छो, साथ अने आट चे एबदी एसेसरीज चे बाकी ना बदा माउंटिंग्स चे रखाले माउंटिंग नू लिस्ट बनवानू लखवानू पुछाए तो ये आट नू लख जो जो ये लखवाना रेसे, question number 12, state the purpose of superheating in steam power plant, अत्वाय ते पुछाए, state the purpose of superheater in steam power plant, steam power plant नी अंदर, superheating नो हेतू सम्झाओ, अत्वाय हम पुछाए के steam power plant मा superheater नो हेतू सम्झाओ, बनने ते question पुछाए, answer same answer, question number 13, define boiler efficiency, boiler power, evaporative capacity and equivalent of evaporation, आ क्वेशन मा पुछाए सकेचे, अने question number 14, Lancashire boiler ना फाइदा ने गेर फाइदा जाणाओ, state the advantages and disadvantages of Lancashire boiler, जुनाग पेपर मा आ क्वेशन पुछाएलो छे, और नवा syllabus ना विद्यार्थियो ये आ क्वेशन तैयार करवानी जरूर, नथी, ए जुना syllabus माचे, नवा syllabus नींदर, Lancashire boiler नथी, So don't worry about it, कदा जो question paper मा पुछाए जाए, तो फर्चिंता नहीं करवानी, आपने mail करी, और जीटिवने ध्यान दोरी सुके, आ syllabus बहार नो topic question paper नेंदर, पुछाए गयो छे, आचे प्रमाथी एक्जामपल काया प्रकाना पुछाए, तो जो अहीं तमने दस एक्जामपला पुछाए, आँ दस माथी एक्जामपल पुछाए सके छे, आँ पाच एक्जामपल नहीं आपेला छे, और बीजा पाच एक्जामपल नहीं आचे, आ बदा एक्जामपल लग विद्बग एकच सर्खा चे, बोईलर ट्रायल पर ना चे, यहने बेलेंसीट तेयार करवानी चे, आने बोईलर पावर अत्वा हीट केपिसिटी के एंथाल्पी ओफिए ओपरेशन फाइंड करवानू चे, तो आए एक्जम्पल जेचे यह तमार तेयार करी देवाना, शक्क चेट चेप्टर छे, इन्हों सिलेबस गणवद बदलेगियों चे, आ टोपिक मां थी नवा सिलेबस नी अंदर सत्तर मार्क ना क्वेशन पुछासे, एले खुब जी सारू वेटेज छे, छथी साथ क्वेशन अत्वा पाच्थी च्वेशन अत्वा एक्जम्पल आ चेप् स्टीम प्राइम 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 प्राइ अवा सिलेबस माटे एते यार करवानी आवाशकता नथिंग. Q2. Explain working principle of impulse steam turbine with needs gauge. आकुरू दी साथे impulse steam turbine नो कार्या सिज़ान सम्झाओ. differentiate between impulse turbine and reaction turbine. impulse turbine और reaction turbine वच्चे नो तभावत लखो. state the functions and applications of steam nozzle and types of steam nozzle. steam nozzle ना कार्यो और प्योग जनाओ ना प्रकार लखो. मेत्रो टर्बाइन नो एक क्वेश्चन सोट काहा से? अक तेर स्क्रीन उपर जावे चे एक टर्बाइन ना बदा क्वेश्चन चे. आ चेप्टर त्रण भागमा विभाईज धेलू चे. पेलू टर्बाइन, बिजु कंडेंसर अने त्रीजु कुलिंग तावा. तो पेला जुए टर्बाइन मा थे काया का क्वेश्चन पुचाए? क्वेश्चन नुम्बर फाइव, डिराइव दे एक्वेश्चन फॉर आउटलेट वेलोसिटी उफ स्टीम थू नोजल बाइप्लाइग स्टीम नोजल नागू करी, state the necessity of compounding in steam turbine and explain pressure compounding. Steam turbine मा compounding निँ आवशक्त जनाऊ और pressure compounding समझाओ, अथवा velocity compounding पुचाए, अथवा velocity pressure compounding पुचाए. compounding नोज, एक क्वेश्चन स्वोटा काहसे? यह य्ज़ेके question 789, ए त्रानत्प्वेश्चन त्यार करशो, एल्ले एमा थी एक question हसे, ये विजरिते इंपल्स टर्बाइन और रियक्शन टर्बाइन, ये बने नो डिफरेंस और ये बने विशे, ये नो लाइन डियाग्राम और वर्किंग प्रिंसेपल, ये पन आ चेप्टर माथी पेपर नियंदर कुछ आसे, तो आ नव क्वेश्चन माथी बेथी त्रोल क्व नियंदर सोटा काहसे, तो आथे गियु बुएलर, सोरी टर्बाइन, हवे जो ये कंडेंसर, कंडेंसर माथी क्वेश्चन के विटे पुचा, तो ग्वेश्चन नम्बर वन, state the functions of condenser, explain surface condenser with nitsket, condenser ना कार्यों लखो, आने surface condenser नी आकृती साथे सम्झाओ, अथो ये तो पुचाई, state the advantages of condensers in steam power plant, state the advantages of surface condenser, surface condenser ना फाइदा लखो, differentiate between jet condenser and surface condenser, ये जेट condenser अने surface condenser वाचे तफावत लखो, अथफाविटे पुचाई, compare the jet condenser with surface condenser, surface condenser अने jet condenser नी सर्खाम नी करो, question number 14, draw a neat sketch and label the diagram of the condensing unit of steam power plant, steam power plant ने अंदर जे condensing unit वाचे अने आकृती साथे सम्झाओ, define condenser efficiency and vacuum efficiency, condenser नी कारेक्षमता अने सुनिवकाश कारेक्षमता व्यखेद करो, enlist sources of air leakage, question number 16, enlist sources of air leakage in condenser, condenser मा air leakage ना स्त्रोतोर नी महितिया आपो ये नि नुदिनी करो, अत्वायत क्रेशन वीते पुछाई, state the methods to detect 8 leakage in the condenser, condenser नी अंदर हवानू leakage सुधवा माटे नी पदतियो जणाओ, अने चलो प्रेशन, condenser माथी, list the advantages and disadvantages of chat condenser, chat condenser ना फाइदा अने फाव देवनी यादी बनाओ, मित्रो आ टोपिक जेशे, तदाच अगरो लागतो हो है, तो मात्र condenser नो line diagram, एना फाइदा, एना working principle, अने गेर फाइदा, आटलू तेयार करी दो, पहला मात्रा condenser ना क्वेशन के भी तेयार करी लो, chat पुछाए के surface पुछाए, एद लखे देवान। तो अपन minimum चाल से, एद ग्रेड माटे नहीं चाले, पना passing marks माटे एद लो चाल से, तो आग questions condenser ना थे गया, हवे जो यह cooling tower ना question के भी ते पुछा से, तो cooling tower मात्री पहलो question आवीर ते पुछाए, classify cooling towers and mention why they are used, cooling tower ना वर्गी करान करो, और तेनो अप्योग सामाट साईचे, ते समझाओ, state the purpose of cooling tower, and explain any one of them with the next sketch, एले के cooling tower ना हेतु का चालाओ, आने ते मात्री कोई पन एकने sketch साथे समझाओ, अथ्वाइर ते पुछाए, state the function of cooling tower, cooling tower ना कारिय समझाओ, एनो हेतु समझाओ, question number 20, explain natural draft hyperbolic cooling towers with neat sketch, natural draft hyperbolic cooling tower आकरुपी साथे समझाओ, state the advantages and disadvantages of natural draft cooling tower, कुजरती draft cooling tower ना फाइदा अने गेर फाइदा समझाओ, state four advantages of hyperbolic cooling tower, hyperbolic cooling tower चे चे एना चार फाइदा उलोखो, and last question from cooling tower, differentiate between natural draft cooling tower and mechanical draft cooling tower, natural draft cooling tower आने mechanical draft cooling tower वेचे नो तफाओद समझाओ, तो अच्छाए चार क्वेस्टन चे ए मात्रो बे टोपिक ने यंदर तयार थे जासे, cooling tower येना प्रकार येना working principle अने येना तफावत, आने यंदर आखाए आखोँ जिएचे, आच्छाए चे क्वेस्टन चे, ये आवी जिसे, तो आच्छाए मात्यी बे क्वेस्टन पेपर यंदर शोए सोटकार पुछाँछे, अवे आमात्ये example के वीड़े पुछाईचे, आ चेप्टर माथी, त्रीजा चेप्टर माथी, ए आ टाइपना एक्जाम्पल होई शोकेचे त्रोन एक्जाम्पल यह दर सावेला छे, ए तमारे जात्य स्वोल करवाना छे शक्की वसे तो चैनल निंदर इन्दर इन्दर सोलूशन अप्लोड करीशू अथवा PDF जो त्रोन टोपिक छे, ए पर तमारे साथे शेर करीदेश, तो ए तमारे त्यार करवाना रेसे हवे चेप्टर नंबर 4, एर कंप्रेसर आठ चेप्टर निंदर मात्रो त्रोन टोपिक छे, 4.1 तू 4.3 अने आठ टोपिक माथी चाओध मार्क ना क्वेशन पुछाई सके छे एटे लगभग 4.5 पांच क्वेशन अत्वा एग्जामपल आठ टोपिक माथी पुछाई से तो एक क्वेशन काया काया से एज होईए क्वेशन नंबर वान, वाट इस देफ्रेंस बेट्वेन कंप्रेसर और एर ब्लोवर अने एर ब्लोवर वाचे तफावात सुचे जाणाओ, स्टेट दा पर्पस एर कंप्रेसर नो हेत्टू जाणाओ, स्टेट फोर एप्लेकेसंस ओफ कंप्रेस्ड एर, कंप्रेस्थ थेली हवानी चार उप्योगिता जाणाओ, एतो आपने जनरली पन लाखी शकाईक, हवान माटे थाई चे, क्लेनिग माटे थाई चे, टेक्टल इंडिस्टिस, मिमेटिक डिवाइसीज आ बद्दानी अंदर कंप्रेस्ट एर चे, एन उप्योग थाई जाणाओ, ब्रोर नीट्स केच ओफ, सिंगल स्टेज रेसिप्रकेटिंग कंप्रेसर, एन एक्स्प्लें इस व रेसिप्रकेटिंग कंप्रेसर, रेसिप्रकेटिंग कंप्रेसर पर क्लेरंस नी असर सम्झाओ, एब एक्टेन नो अंसर सेमाओ, एक्टेन नो अंसर सम्झाओ, एक्टेन नो अंसर सम्झाओ, एक्टेन नो अंसर सम्झाओ, एक्टेन नो अंसर सम्झाओ, एक्टेन नो एक् एर कंप्रेसर ना संदर विभमा व्याख्या आपो वोल्यूमेट्रिक एफिशेंसी अने क्लीरंस वोल्यों तो जो क्वेश्चन नमबर साथ छे ए पाँच अने च्वनी अंदर आवी जाई छे पाँच अने च्वनी आपने थोड़ ट्विस्ट करो and state the advantages sorry अजी बिजा क्वेश्चन ना चेप्टर माथी छे मल्टी स्टेज कंप्रेशन नी जरुएत सम्झाओ ना फाइदा लखो अध्वाइविर ते पुछाए state the advantages of multi-stage compressor multi-stage compressor ना फाइदा लखो आठ क्वेश्चन चे माथी 23 question paper नी अंदर हासे बाकी ना question चुईए with the help of PV diagram explain intercooling in two-stage air compressor PV diagram नी मुदद थी intercooling ने two-stage air compressor माँ सम्झाओ question number 10 state the types of rotary air compressor and explain any one type of air compressor rotary air compressor ना प्रकारोल जड़ाओ अने कोई पन एक प्रकार नो air compressor सम्झाओ अथ्वाइट ते पुछाए explain axial air compressor and centrifugal air compressor with neat sketch आज क्वेश्चन ने विर्टे पन पुछाए कि axial air compressor ने centrifugal air compressor आकुरती साथे सम्झाओ तो बेनो answer same house है and the last question differentiate between reciprocating air compressor and rotary air compressor reciprocating and rotary compressor ना वच्चे नो तफावत लगो अग्यार question चे एनि अंदर थी चार question minimum paper ने अंदर पुछाए अणे example जा माती पुछावा ना चे एके वीर्टे छे ए आ टाइपने example असे चोई एननो लिस्ट आपेलू छे आए example छे एननो solution book मा पना पेलू छे अन्ने शक्किया हसे तो आपने चेनल इंदर पन एननो solution जेचे पुछाए पेलोजटोपिक छे कंडेंसर, कंडक्शन, कंवेक्शन, रडियेशन, बिज़टोपिक छे heat exchanger अवे एननन दर थी question के वीर्टे पुछाए ए चोई जेचे question number one list the mode of heat transfer and give example of each heat transfer ना mode नी यादी बनाव तरेक्न उदारणा पुछाए explain various mode of heat transfer with examples उदार अन साथ ते heat transfer नी विविद रितो समझाओ इन्दर conduction, convection, and radiation वी से लगवानू छे अथवा एज question आवी टे पुछाए define लेके व्याख्या आपो conduction, convection, and radiation तो पेलो अन बीजो question छे नो आंसर लगभग सहीमा उसे फर केट लो छेके त्रणे नी definition एना unit साथे लगवानी छे बीजा question मा question नमबर 3 जो फरी बाजो repeat जेवा दागे define thermal conductivity and explain Fourier's law of conduction thermal वाख्या आपो अने Fourier's law for conduction and explain heat conduction through flat plate Fourier's law for conduction अने 178 plate पाथी पसार थती उस्मा अथवा उस्मा नो पसार थवा नो दर सम्झाव define thermal conductivity, emissivity, liminar flow, turbulent flow, thermal insulation and overall heat transfer coefficient अब बाज़ा ने definition वाँ पुछा ही सके छे अतियरजी question चार लखेला चे 1, 2, 3, 4 एमा थी 2 question सोय सोटा का चीटिवना पेपर माहा से चार मा थी 2 5, define absorptivity, reflectivity and transmittivity in contact with radiation रडियाशन नसंदरब मा सोटान प्रतिविम अने transmittivity सम्झाव 6, differentiate between free convection and first convection free convection अने forced convection सम्झाव 6, एमा थी 3 question चेटिवना पेपर माहा से 7, state types of heat exchanger describe any one type with the help of NIT sketch heat exchanger ना प्रकारण लखो अने कोई पन एक ने अकुरती साते दर्साव सम्झाव list various factors affecting convective heat transfer convective heat transfer ने सरकरता परिबलो ने यादी बनाव explain stiffen-boltzbell लो and write its equation indicating unit of each symbol stiffen-boltzbell नो नियम सम्झाव अने तेना प्रतिको एकम साथे दर्साव तु सम्मीकराण लखो explain concept of blackbody in shit in short अले के blackbody नो ख्याल सम्झाव अत्वा define blackbody and emissive power blackbody and emissive power ने विया खेथ करो difference between blackbody and greybody blackbody and greybody वेचे ना तफावत लखो अने बार मोग्वेशन state four properties of good insulator सारा एंसिलेटर ना चार गुणधर मों लखो sorry last question अवे आवे छे explain LMTD low mean temperature difference समझाव तो मित्रो आजे पाचमीकु चेप्टर छे एमा थी आ तेर question तेयार करी नाखो एले 10 mark 100% assured करी सकाए प्लस आ चेप्टर मा थी एक्जम्पल अपन पूछाई छे तो एक्जम्पल जे छे ए आ टाइप ना होई शके छे आ याँ जे आपेला छे आ त्रान एक्जम्पल छे एननो डेटा आपेलो छे एकदम सिम्पल छे एकज equation मा वेलियो मूखवा थी आ बदा एक्जम्पल छे एननों solution करी सकाए तो एतना त्यार जाते त्यार करी ले जो शक्या से तो पड़ आव त्यावे शक्या लागतू ना थी कारण के आटला बदा चेप्टर छे बदाना question अत्यार नत्यार अप्लोड नहीं थाए तुक समय मा चैनल ने अंदर आ बदानों solution जे आशे अप्लोड थाई जसे तो मित्रो आपने जे चे टेलिग्राम चैनल चे फेस्बूक पे चे इंस्टाग्राम चे एना थुट आमें जोइन थी शको जेते करें ने बदी अप्डेट्स बढ़ती रे आन्ने आए एक्जाम निंदर बदा मित्रों ने एए एक्ग्रेड आवे एवी खूब-खूब सुबेच चाओ तुम्हें तमारों किम्ती समय आप्यों एना माटे थेंक्यू, थेंक्स फुर वच्ची, कीप वच्च